दोस्तों, आज के इस खास वीडियो में हम gond katira के फायदों के बारे में बताने वाले हैं, जो कि यह कतीरा पेड़ से निकलने वाला हल्के पीले और सफेद कलर का गोंद होता है। इसे छूने पर थोड़ा चिपचिपा लगता है और स्वाद में ये बिल्कुल फीका लगता है। यही इसकी पहचान है। इसमें पोषक तत्व काफी मात्रा में पाए जाते हैं। इसके अंदर calcium, magnesium, folic acid, protein बहुत ही अच्छी मात्रा में होते हैं। दोस्तों, कतीरा की तासीर की बात की जाए तो ये तासीर में ठंडी होती है, इसलिए इसका सेवन गर्मियों में जरूर हर किसी को करना चाहिए। चलिए जानते हैं गोंद कतीरे का सेवन किस तरह से करना चाहिए और इसे लेने के हमें क्या-क्या फायदे मिलेंगे। दोस्तों, कतीरा में जैसे मैंने बताया कि प्रोटीन और फॉलिक एसिड काफी मात्रा में पाए जाते हैं। इसके सेवन से शरीर को इंस्टेंट एनर्जी मिलती है। अगर आप चाहते हैं लंबी उम्र तक स्वस्थ, ताकतवर और जवान बने रहना, तो आज से ही इसका सेवन शुरू कर दें। इसके लिए क्या करना, आपको एक गिलास पानी लेना है या फिर उबला हुआ ठंडा दूध लेना है और इसमें एक चम्मच कतीरा को डालकर रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ देना है और सुबह इसमें मिश्री मिलाकर पी लेना है। लगातार कुछ दिनों तक इसका सेवन करने से आपको शारीरिक ताकत मिलेगी, कमजोरी दूर होगी, साथ ही यह खून को बढ़ाता है। यह आपके स्किन के हेल्थ के लिए बहुत ही फायदेमंद है। कतीरा में एंटी एजिंग गुण होते हैं। यह झुर्रियों और फाइन लाइंस को डिले करने में मदद करता है और यह चेहरे की सुंदरता को बढ़ाता है। इसके अलावा अगर आप कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं, कब्ज की समस्या है, तो भी यह बहुत फायदा करता है। इसके लिए एक कप पानी में थोड़ा सा गोंद कतीरा भिगोकर रात भर के लिए छोड़ दें। जब यह फूल जाए तो इसमें नींबू का रस डालिए, चुटकी भर काला नमक डालिए और ठंडे पानी के साथ सुबह सुबह इसे पी लीजिए। इससे पेट बहुत ही अच्छे से साफ होगा। इसके अलावा गोंद कतीरा में प्रोटीन होता है और ये हार्ट के हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये हार्ट को हेल्दी बनाने में मदद करता है। आप अपने हार्ट को हेल्दी बनाने के लिए अगर आपको दिल से संबंधित कोई भी बीमारियां हों, ब्लॉकेज की प्रॉब्लम हो, तो आप 10 से 20 ग्राम गोंद कतीरा को पानी में फुला लें और मिश्री के साथ घोंट कर शरबत बनाकर दिन में 1 से 2 बार पिएं। बहुत ही फायदेमंद है। इसके अलावा Gond katira लू और हीट स्ट्रोक से भी बचाता है। शरीर में गर्मी महसूस हो रही हो तो कतीरा को पानी में भिगो लें और इस पानी में मिश्री मिलाए, शरबत बनाएं और इसे घोलकर सुबह शाम पी लें। इससे शरीर की गर्मी दूर होती है। इसके अलावा Gond katira वजन को घटाने में भी काफी फायदेमंद है। यह शरीर से टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में हेल्प करता है और यह शरीर का मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है। इसमें पाया जाने वाला हाई फाइबर कंटेंट आपको अधिक समय तक पेट को भरा रखता है, जिससे बार-बार खाने की इच्छा नहीं होती, जिससे वजन कंट्रोल में रहती है। इस गर्मी के मौसम में दिन में 2 बार कतीरा का शरबत बनाकर जरूर पीजिए। इसके अलावा जिन लोगों को बहुत ज्यादा पसीना आता है उन्हें गोंद कतीरा का सेवन जरूर करना चाहिए। कुछ घंटों के लिए पानी में गोंद कतीरा का 2 चम्मच भिगो कर रख दें।
जब यह गोंद फूल जाएगा तो क्रश्ड आइस की तरह दिखेगा। ठंडे पानी के साथ नींबू का रस मिलाकर सेवन करें। वैसे गोंद कतीरा बेस्वाद होता है, इसलिए आप इसमें स्वाद के लिए मिश्री मिला सकते हैं। यहाँ पर चीनी का इस्तेमाल नहीं करना है, हमेशा मैं बार बार कह रहा हूँ मिश्री का इस्तेमाल कीजिएगा, क्योंकि मिश्री की तासीर भी ठंडी होती है और गोंद कतीरा और मिश्री का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा है, बहुत फायदेमंद है। इसके अलावा जो लोग स्वप्न दोष यानी नाइटफॉल की समस्या से जूझ रहे हैं तो गोंद कतीरा उन लोगों के लिए भी बहुत फायदा करता है। नाइट डिस्चार्ज को रोकने में मदद करता है। पुरुषों की यौन इच्छा तीव्र हो जाती है। यह पुरुषों में किसी भी प्रकार की अंदरूनी कमजोरी को दूर करता है। इसके लिए 10 ग्राम गोंद कतीरा लें और इसे एक कप पानी में घोलें और इसे रात भर के लिए ऐसे ही रहने दें। सुबह इसमें एक बड़ा चम्मच मिश्री मिलाएं और इसका सेवन करें। आप इसे दिन में दो से तीन बार ले सकते हैं और इस गर्मी के मौसम में भरपूर गोंद कतीरा का सेवन कीजिए, आपको बहुत जबरदस्त फायदा कुछ ही दिनों में दिखने लगेगा। इसके साथ ही दोस्तों, जिनको यूरिन से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, पेशाब पीला आता हो या फिर पेशाब में रुकावट आती हो, है ना, रुक रुक कर पेशाब आता हो, तो वे लोग भी गोंद कतीरा का सेवन जरूर करें। यह मूत्र मार्ग की सूजन और पेशाब की रुकावट को शांत करने में हेल्प करेगा। कतीरा दोस्तों रोजाना दूध के साथ लेने से थकान, चक्कर आना, उल्टी और माइग्रेन जैसी समस्याओं से भी राहत दिलाता है। आधा गिलास दूध में गोंद कतीरा कूटकर डाल दें और साथ में मिश्री घोलें और इसे पी लें। दिन में दो बार इसका सेवन करें। इसके अलावा यह शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी कि इम्यूनिटी को मजबूत करने, खांसी, दस्त, मुंह के अल्सर को ठीक करने में भी मदद करता है। अगर आपके हाथ पैर में जलन की प्रॉब्लम होती हो, है ना, रात को सोते हो तो तलुओं में बहुत जलन होता है, बहुत लोग इससे परेशान हैं, हाथ के तलुओं में या पैर के तलुओं में जलन होता है, तो वे लोग भी गोंद कतीरा का सेवन लगातार कम से कम एक महीने तक करें। सिर्फ आपको करना यही है कि रात को दो चम्मच कतीरा को एक गिलास पानी में भिगो देना है। जब सुबह कतीरा फूल जाए तो इसका शरबत बनाकर इसमें मिश्री घोलकर रोजाना सुबह सुबह लीजिए या फिर दोपहर के खाना खाने के एक घंटे पहले लीजिए। रात को डिनर करने के एक घंटा पहले भी आप इस तरह से गोंद कतीरा ले सकते हैं, लेकिन इसका सेवन सिर्फ गर्मी के मौसम में ही करना है। इसके अलावा अक्सर महिलाओं के पीरियड्स में अनियमितता के चलते अक्सर फॉलिक एसिड या फिर खून की कमी हो जाती है। इसके अलावा बच्चा होने के बाद शरीर में बहुत कमजोरी आ जाती है, तो इस कमजोरी को दूर करने के लिए भी आप गोंद कतीरा का शरबत बनाकर पिए। आप इसे दूध के साथ लेंगे तो ज्यादा फायदेमंद होगा। उबले हुए ठंडे दूध में दो चम्मच कतीरा मिला दीजिए और रात भर के लिए छोड़ दीजिए और सुबह नाश्ता करने के आधे घंटे पहले इसमें मिश्री घोलिए और पी लीजिए। दिन में इस तरह से दूध के साथ दो टाइम भी ले सकते हैं। एक सुबह नाश्ता करने के आधे घंटे पहले ले लीजिए और शाम को चार से पाँच बजे के आसपास ले लीजिए। इसके अलावा यदि कोई महिला अपने ब्रेस्ट के आकार से संतुष्ट नहीं है तो वह गोंद कतीरा का सेवन कर सकती हैं। गोंद कतीरा को रोज खाने से महिलाओं के स्तनों के आकार को बढ़ाने में मदद मिलती है। इसका सेवन करने के लिए आपको क्या करना है, रात भर के लिए एक गिलास पानी में एक बड़ा चम्मच गोंद कतीरा भिगो देना है और अगली सुबह फूली हुई गोंद कतीरा के साथ वही मिश्री मिलाना है और इसका सेवन कर लेना है, पी लेना है। इससे दोस्तों स्वाभाविक रूप से नेचुरल तरीके से स्तनों को बढ़ाने के लिए टॉनिक की तरह काम करता है। इसका सेवन जरूर करके देखिएगा, बहुत लोगों को फायदा मिला है। इसके अलावा जो महिलाएं लिकोरिया यानी सफेद प्रदर की समस्या से गुजर रहे हैं तो वे इसका सेवन कर सकते हैं। 10 ग्राम Gond katira एक गिलास पानी या फिर दूध में भिगो कर रख दें और सुबह उसी पानी में मिश्री मिलाकर शरबत बनाकर घोट कर पी लीजिए। कुछ दिनों के इस्तेमाल से सफेद प्रदर की समस्या भी दूर हो जाती है। अगर दोस्तों आप दर्दनाक टॉन्सिल की समस्या से परेशान हैं तो Gond katira का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। आपको सिर्फ Gond katira का शरबत बनाकर पीना है। ध्यान रखने वाली बात यह है दोस्तों कि Gond katira की तासीर बहुत ठंडी होती है, तो इसे सिर्फ गर्मियों के मौसम में ही इस्तेमाल करना चाहिए। महिलाएं रोजाना 20 से 25 ग्राम तक Gond katira इस्तेमाल कर सकती हैं और लड़के यानी पुरुष रोजाना 10 से 12 ग्राम तक Gond katira का इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे ज्यादा कंज्यूम ना करें। इसके अलावा Gond katira का सेवन कर रहे हैं तो उससे पहले अपने शरीर को पूरी तरह से हाइड्रेट रखें, इससे नसें और आंत ब्लॉक होने से बचेगी। इसके अलावा Gond katira अगर आप कंज्यूम कर रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि शरीर में पानी की कमी ना हो, शरीर पूरी तरह से हाइड्रेट रहना चाहिए। जब भी प्यास लगे पानी जरूर पिएं और फ्रिज वाला पानी ना पीकर आप मटके का, मट्टी के घड़े का पानी पीजिए। इसके अलावा गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाएं डॉक्टर के सलाह से इसका सेवन कर सकती हैं। इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, इसको खाया भी जा सकता है और शरीर पर लगाया भी जा सकता है। आशा करता हूँ आपको वीडियो ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आप Gond katira का इस्तेमाल करने वाले हो तो कमेंट्स कर जरूर बताना और इस तरह की हेल्थ नॉलेज पाने के लिए हमारे इस YouTube channel Rudra home remedies को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि जब भी मैं इस तरह का वीडियो डालूंगा आपको मिल जाए। आपने वीडियो को अंत तक देखा इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू।